तो Tom Aspinall versus Jon Jones की बातें यूएफसी के अंदर पिछले कुछ टाइम से लगातार हो रही हैं। बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है कि interim heavyweight champion Tom Aspinall Jon Jones से ज़्यादा बेटर फाइटर है। वो करंटली अपने प्राइम में है और आज के टाइम पे अगर Jon Jones उनसे फाइट करते हैं तो वो फाइट को जीत नहीं पाएंगे और tom aspinall यहाँ पर विनर होने वाले हैं। और क्योंकि UFC 304 में यहाँ पर tom aspinall की फाइट होने वाली है तो हम इस वीडियो के अंदर Tom Aspinall versus Jon Jones की फाइट का ब्रेकडाउन करेंगे। साथ ही साथ UFC 304 में फाइट कर रहे हैं Belal Muhammad और उनको फाइनली उनका यूएफसी का टाइटल शॉट मिल चुका है। तो क्या वो इस बार UFC 304 में चैंपियन बन सकते हैं, क्या वो leon edwards को हराने की कैपेबिलिटीज रखते हैं, सब कुछ इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा यूएफसी कॉम्बैट स्पोर्ट्स का ऐसा ही कंटेंट हिंदी में एंजॉय करने के लिए। तो भाइयों सबसे पहले हम सब बात करते हैं Tom Aspinall versus Jon Jones की फाइट का। आपको इस वीडियो में ब्रेकडाउन बताता हूँ इन दोनों की फाइट का। बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है कि क्योंकि tom aspinall पे वो नॉकआउट पावर, हैवीवेट डिवीजन के अंदर उसने बहुत अच्छा नॉकआउट निकाला था सर्गे पावलोविच का, वो भी एक शॉर्ट नोटिस फाइट के अंदर, तो वो काफी कमेंडेबल चीज़ है। और उस चीज़ को बेसिस बना के लोगों का ऐसा कहना है कि अगर Jon Jones से इस टाइम पे फाइट होगी tom aspinall की तो tom aspinall यहाँ पे Jon Jones को भी नॉकआउट कर सकता है। ये ऑब्वियसली फाइट है, कुछ भी हो सकता है, कोई फाइटर किसी को भी एट अ गिवन डे हरा सकता है। बट यहाँ पर मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि tom aspinall की स्किल्स को लोग बहुत ज़्यादा ओवर रेट कर रहे हैं। पर्सनली मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे Jon Jones को अंडर एस्टिमेट किया जा रहा है। अब ऐसा कहने के पीछे मेरा रीज़न ये है कि एक एमएमए फाइट सिर्फ स्ट्राइकिंग पे नहीं लड़ी जाती है, वो ग्राउंड पे भी जा सकती है, रेसलिंग भी हो सकता है, ग्रैपलिंग भी हो सकता है। और Jon Jones यूएफसी के अंदर इतने टाइम से टॉप पे इसलिए बना हुआ है क्योंकि उसके पास सिर्फ एक स्किल नहीं है, वो बहुत ही ज़्यादा वेल राउंडेड फाइटर है। इनफैक्ट अभी कह सकते हो कि एमएमए के अंदर कोई सबसे ज़्यादा वेल राउंडेड फाइटर है तो वो Jon Jones ही कहलाएगा। डेफिनेटली यहाँ पर नॉकआउट पावर के हिसाब से अगर कंपेयर किया जाए तो tom aspinall की नॉकआउट पावर बहुत ज़्यादा है और Jon Jones कभी अपने नॉकआउट पावर के लिए नहीं जाना गया है यूएफसी के अंदर, बट वो जो वेल राउंडेड गेम है उसका वो बहुत ज़्यादा एडवांस्ड है। भाई वो आज के टाइम पे अगर इनकी फाइट होती है तो tom aspinall के पास मुझे लगता है सिर्फ एक ही तरीका है जीतने का और वो है नॉकआउट के थ्रू। अगर tom aspinall सर्गे पावलोविच जैसा कनेक्ट कर देता है Jon Jones के ऊपर, 100% Jon Jones नॉकआउट हो जाएगा। इस चीज़ को मैं डिनाई नहीं कर रहा हूँ, बट क्या वो पंच कनेक्ट होने देगा Jon Jones? Jon Jones एक बहुत समझदार फाइटर है, उसका आईक्यू बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल है। और इसीलिए भाइयों यहाँ पर ये भी देख सकते हैं कि Jon Jones ने अपने 13-14 साल के एमएमए कैरियर में बहुत बड़े बड़े पावर पंचर्स को फेस करा है और जितने भी पावर पंचर्स को फेस करा है कोई भी क्लियरली यहाँ पर Jon Jones पे उतनी अच्छी तरीके से कनेक्ट नहीं करा है आज तक। तो मैं यहाँ पर tom aspinall की स्किल्स को कोई अंडरमाइन नहीं कर रहा हूँ, डेफिनेटली न्यू एज का फाइटर है, न्यू जनरेशन फाइटर है जो कि हैवीवेट डिवीजन में भी काफी स्विफ्ट स्ट्राइकिंग करता है। बट आप Jon Jones के लास्ट अपोनेंट को देखोगे जो कि था सिरिल गान, वो भी बहुत अच्छा स्ट्राइकर है और पर्सनली मुझे ऐसा लगता है स्ट्राइकिंग के मामले में वो tom aspinall से भी बेटर स्ट्राइकर है सिरिल गान, लेकिन उसको फर्स्ट राउंड के फर्स्ट मिनट के अंदर ही Jon Jones ने सबमिट करके हरा दिया। और ये प्रूफ है कि Jon Jones अपना गेम प्लान कितनी अच्छी तरीके से इंप्लीमेंट करवा पाता है एक फाइट के अंदर। आज के टाइम पे भाई Jon Jones की सिरिल गान के ऊपर जो विक्ट्री थी उसको बहुत ज्यादा डिस्क्रेडिट किया जाता है क्योंकि यहाँ पर लोगों का कहना है कि सिरिल गान पर रेसलिंग नहीं थी, ये नहीं था, वो नहीं था। बट यहाँ पर उस टाइम पे जब Jon Jones versus Ciryl Gane की फाइट अनाउंस हुई थी तो Jon Jones को प्लस 400 अंडरडॉग रखा गया था, जो फर्स्ट ओपनिंग ऑड स्टार्ट हुई थी। मतलब सिरिल गान को बहुत ज्यादा हैवीली फेवर किया जा रहा था उस समय भी फैंस का ऐसा ही कहना था कि सिरिल गान Jon Jones को डिस्ट्रॉय कर देगा, ये कर देगा, वो कर देगा। बट फाइट के अंदर हमने देखा भाई Jon Jones ने कंप्लीटली शट ऑफ कर दिया सिरिल गान के गेम प्लान को। ऐसे बहुत ज़्यादा चांसेस है कि tom aspinall के साथ भी सिमिलर तरीके से फाइट जा सकती है अगर उसका यहाँ पर गेम प्लान, अगर tom aspinall ने सेम अप्रोच रखा सिरिल गान वाला तो। हालांकि ये चीज़ है कि सिरिल गान से ज़्यादा बेटर सबमिशन गेम है यहाँ पे tom aspinall का, उसका ब्राजीलियन जुजित्सु अच्छा है, बट हैवी वेट डिवीजन में किसी का भी उतना अच्छा ब्राजीलियन जुजित्सु नहीं है, ना ही यहाँ पे tom aspinall का सबमिशन गेम इतना ज़्यादा टेस्टेड है as compare to Jon Jones. उसका सबमिशन गेम भी टेस्टेड है, उसकी रेसलिंग भी टेस्टेड है और बाकी ओवरऑल उसका एमएमए एक्सपीरियंस भी tom aspinall से कहीं ज़्यादा है। तो भाई इस फाइट के ऊपर ओवरऑल मेरा ये ब्रेकडाउन है कि tom aspinall के पास जीतने का एक तरीका है, वो है नॉकआउट, और ऑन the other hand यहाँ पर Jon Jones के पास मल्टीपल तरीके हैं जिससे वो फाइट को सेफ खेल के भी इस फाइट को इजीली जीत सकता है। बाकी आप सबका इस फाइट के बारे में क्या ओपिनियन है आप सब मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अब बात करते हैं यहाँ पर एक और बहुत इंटरेस्टिंग फाइट जो कि UFC 304 में ही होने वाली है, वो है Belal Muhammad versus Leon Edwards. और बहुत टाइम से हम सब जो एक मीम चला रहा है अपनी एमएमए कम्युनिटी में कि क्या बिलाल मोहम्मद को टाइटल शॉट मिलेगा, कब मिलेगा, कब मिलेगा, वो फाइनली अब यहाँ पर टाइटल शॉट बिलाल मोहम्मद को मिल चुका है। और अपनी टाइटल फाइट में बिलाल मोहम्मद यहाँ पर चैलेंज करने वाले हैं welterweight champion Leon Edwards को। क्या बिलाल मोहम्मद यहाँ पर कितनी कैपेबिलिटीज रखते हैं कि वो leon edwards को हरा सकते हैं? तो करंटली भाई अगर आप इन दोनों फाइटर्स की बेटिंग ऑड्स को चेक करोगे तो बिलाल मोहम्मद एक अंडरडॉग है, ऑलमोस्ट प्लस टू हंड्रेड के अंडरडॉग है बिलाल मोहम्मद इस फाइट के लिए। इसका मतलब ये है कि बेट मेकर्स को ऐसा लगता है कि बिलाल मोहम्मद इस फाइट को नहीं जीत सकते, और पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि ये फाइट सिक्सटी फोर्टी है, सिक्सटी परसेंट यहाँ पर फेवर leon edwards की तरफ जा रहा है और फोर्टी परसेंट यहाँ पर बिलाल मोहम्मद की तरफ जा रहा है। बट यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि सिग्निफिकेंट चांसेस हैं कि बिलाल मोहम्मद अपसेट कर सकता है leon edwards को, और उसका एक मेजर रीजन यह है कि leon edwards का कहीं ना कहीं मुझे फाइटिंग पेस काफी ज्यादा स्लो और पैसिव लगता है। leon edwards अगर चाहे तो अपना एक अग्रेसिव गेम प्लान लेके आ सकता है फाइट में, but most of the time पिछले कुछ फाइट्स के अंदर हमने देखा है वो काफी पैसिव अप्रोच ले लेता है फाइट्स के अंदर। और ऑन the other hand जो बिलाल मोहम्मद है उसकी पिछली कुछ फाइट्स आप देखोगे तो उसने काफी अग्रेसिव अप्रोच लिया, अपने सामने वाले अपोनेंट को प्रेशर करा, जैसे शॉन ब्रेडी को लगातार कंटिन्यूअस प्रेशर करा और अल्टीमेटली उसका नॉकडाउन निकाल दिया। फाइट के अंदर उसने गिलबर्ट बर्न्स को भी काफी अच्छा प्रेशर करा। तो डेफिनेटली दोनों के चांसेस हैं यहाँ पे जीतने के। और तो और भाइयों मैं कुछ दिनों पहले Leon Edwards versus Belal Muhammad की फर्स्ट फाइट देख रहा था। अगर आप सबको नहीं पता है तो ये इनकी सेकंड फाइट है। फर्स्ट फाइट एक आई पोक के कारण सेकंड राउंड में रोक दी गई थी, क्योंकि यहाँ पर leon edwards ने एक आई पोक कर दिया था बिलाल मोहम्मद को। तो उस फाइट के अंदर दो राउंड्स हुए थे, सेकंड राउंड में आई पोक हो गया था। फर्स्ट राउंड एक काफ़ी क्लियर तरीके से leon edwards ने जीता था, और वो इसलिए जीता था क्योंकि यहाँ पर बिलाल मोहम्मद काफ़ी ज़्यादा वेट कर रहे थे leon edwards के फाइट करने का। लेकिन अगर आप सेकंड राउंड को काफ़ी यूनिक तरीके से देखोगे, और भाई जब तक वो सेकंड राउंड चला काफ़ी अच्छा प्रेशर करा, काफ़ी अच्छा स्ट्राइकिंग काउंटर स्ट्राइकिंग करी बिलाल मोहम्मद ने सेकंड राउंड में, और फिर वो वहाँ पर सेकंड राउंड में आई पोक हो गया, उसके कारण तो फाइट ही रुक गई। मुझे ऐसा लगता है कि पर्सनली यहाँ पर Belal Muhammad toe to toe fight कर सकते हैं leon edwards से, जो कही जा रही है बातें आउटक्लास करने वाली वो बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं हो सकती है। और एक और चीज़ हम सबको यहाँ पर ध्यान देनी पड़ेगी कि Belal Muhammad versus Leon Edwards की जो फाइट थी दो साल पहले हुई थी, और अब Belal Muhammad बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो चुका है, अपने आप को एज अ फाइटर भी काफ़ी ज़्यादा इवॉल्व करा है और इसीलिए मैं यहाँ पर इसको सिक्सटी फोर्टी का मैचअप कह रहा हूँ। बहुत सारे लोग आप सबको बोलेंगे कि leon edwards बहुत वेल राउंडेड है वगैरह वगैरह, डेफिनेटली है, उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन Belal Muhammad ने भी अपने आप को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव करा है। हम सबको इस चीज़ को बिल्कुल भी डिस्क्रेडिट नहीं करना चाहिए। भले भाई यहाँ पर Belal Muhammad का फाइटिंग स्टाइल उतना इंटरेस्टिंग नहीं है, लोग इसको बोरिंग फाइटिंग स्टाइल कहते हैं, बट ये इफेक्टिव बहुत ज़्यादा है और पिछले कुछ फाइट्स के अंदर बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रहा है। बट यहाँ पर एक प्रॉब्लम मुझे लग रही है Belal Muhammad के साथ जो कि हो सकती है, वो है रिंग रस्ट की। लास्ट टाइम Belal Muhammad ने पिछले साल मई में फाइट करा था, वो भी गिलबर्ट बर्न्स के अगेंस्ट, और उस फाइट में गिलबर्ट बर्न्स इंजर्ड हो गया था। तो उसके अलावा Belal Muhammad ने ऑलमोस्ट डेढ़ साल से एक भी फाइट नहीं करी है, तो शायद रिंग रस्ट का इशू हो सकता है यहाँ पर। अब ये भी चीज़ है कि यहाँ पर जो चैंपियन है leon edwards, वो भी बहुत एक्टिव चैंपियन नहीं है, वो भी रिंग रस्ट से सफ़र कर सकता है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर कैंसिल भी हो सकती है। बाकी ये सारी रीडिंग्स मैंने ली थी इस फाइट की अभी तक, तो मैंने आप सबको इन्फॉर्म कर दिया है कि आप सबका क्या ओपिनियन है इस फाइट के बारे में, मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आप सब बता सकते हो। टिल then ये वाला वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ आप सबको नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ। Bye bye.